नमस्ते, मेरा नुप मेरे दुबब पुरहिज है, आज के घ्यानने तक सक्ता के अंदर कर, साइनोरी के कॉर्प पर प्रस्तूत करने आ रहे है, अपना वक्तल है, शांदी मोटवारिया हर कली हर महोने में, मेरे वतन के दिवाने बेशमान पेटे हैं, हर नोजवान के सिरे में देश्वक्ति वाले खितार पेटे हैं, जान चली जायागी पर इस वतन की सान में कोई आच नहीं आएगी जान चली जायागी लेकि इस वतन की सान में कोई आच निकलाएगी, लाखों साहित हो है लेकिन करोण तयार रहे है, नमस्ते, ब्रोहर गुरुकुत परिवार को मेरा जद सद्द, आंकरेट शांदी मोटवारियाग, आइवे टोक अबाउट चाइन और इंडिया लूट, य यह वो कहाणी है, जिसमें चिन और तिविया का यूद्धी था, यूद्धू हुआ था, इसमें भारत और चिन के बिच कहीं विवाज की, इस विवाज का कारण भाने की सिमा, चिन में साहिं 1969 को तिवर की विद्रोह के बाद, जब भारत ने दलाए नाबावे, सरण निती तब से नी हुद सखेटना रहता है, भारत ने परोड निती के दहर बेखोंट से लगी, सिमान पर सेटी की दोकियां रखी, पर इसमें चिनी सेना ने 20 अपूबर को गदाख में और बेखोंट रेखा गी, चार एक साथ कुझे सुग कर दोगी, और इसमें चिनी सेना भारति पर भारी पड़ी, और देखते ही ते तक्रिबन 35 गंट को मनी, पूबर ने हमारे अभूराशन के आजे से की जादा पर अपना कबजा कर लिया था, फिर जब रेजाक लख और पूबर में तबांक पर कबजा कर लिया, फिर चिनी ने 20 ने उगर 1925 को यूद विरांग की घो अधिक उचाई को लज गए थे, इसके सेना नायक दुझ मोहट कोल और प्राणना था, इस शीज में हमारे 1300 से भी जादा से निकसरी हो गए, 1000 से जादा घायल हो गए थे, 1600 लागता हो गए थे, और इतने से उसका देल नहीं भरा तो उम्हों ने 2900 से लिकों को बंदी बना प्रें तु आज हमारे जवानों के बड़ाया से अरुना सर्प्रदेश पुरी तरह से, पुरे हख से हमारे अज में उन सितारों का, उन नो जवानों का तहे देल से सुप्रिया और आदर करती हो और उनकी सोच को याद करती हो और किहना चाहूँगी जब आखे पुले तो धर्टी हिंदुस्तान की हो जब आखे बनो तब यादे हिंदुस्तान की हो अब मती जाए तो कोई गम नहीं लेकिन मड़ते वक मिट्टी हमारे हिंदुस्तान की हो